हेलो फ्रेंड तो आज मैं ड्रिंक बनाने वाली हूँ कच्चे आम से, जिसे आम पन्ना भी बोलते हैं। तो मैं एक रॉ मैंगो ले रही हूँ, जिसे मैं बॉयल होने के लिए दे देती हूँ बर्तन में। और देख सकते हो बॉयल हो चुका है, कलर चेंज हो गया। फोक से मैं दबा के देख रही हूँ तो अच्छे से बॉयल हो चुका है। मैं अच्छे से पील करके मैं उसके जो गुद्दे हैं उसे अच्छे से मैं स्पून से निकाल लेती हूँ। और उसे मैं अच्छे से मैश करके मैं इसकी सीड भी निकाल लूँगी। और मैं चार चम्मच के बराबर मैं चीनी ले रही हूँ एक मिक्सर जार में। और इसमें जो मैं मैंगो की जो पल्प कच्चे आम की मैं बना के रखी हूँ, उसे मैं ऐड कर रही हूँ। सारे लगभग थोड़ी सी मैं रख लेती हूँ क्योंकि मुझे थोड़ी चटनी में भी डालनी है, अपनी एक चटनी बना रही हूँ। और एक मैंगो काफ़ी होते हैं चार पांच लोगों के लिए ड्रिंक बनाना कच्चे आम की, क्योंकि काफ़ी जब पानी डालो तो काफ़ी गाढ़ी दिखती तो थोड़ी ड्रिंक तो पतली ही बनाती हूँ। और उसमें मैं भुंजी हुई जीरे डाली हूँ और गोल मरीच पाउडर, ब्लैक पेपर पाउडर और बहुत सारे पुदीने। पुदीने डालने में कंजूसी नहीं करूँ क्योंकि मेरे गार्डन में बहुत सारे पुदीने हैं तो अच्छी खासी मैं डाल रही हूँ। और थोड़ा सा पानी मैं डाल रही हूँ क्योंकि मिक्सर को चलाने के लिए। बाद में आपको जितनी पतली पीनी है आप पानी ऐड कर सकते हैं, आइस क्यूब ऐड कर सकते हैं। तो मैं अच्छे से चला लेती हूँ मिक्सर में डाल के। और ये वीडियो मेरी काफ़ी पुरानी है, मैं सिर्फ डाल नहीं रही थी क्योंकि वो वीडियो ज्वाइन नहीं की थी, फिर उसमें वॉइस ऐड नहीं की थी। और ये वीडियो इतनी पुरानी है कि जब यहाँ पे अफ्रीका में मैंगो का सीज़न था तब की है, और अभी तो इंडिया में सीज़न है मैंगो की, जस्ट अपोजिट होते हैं, जब यहाँ पे ख़त्म होते हैं तो वहाँ पे इंडिया में स्टार्ट होते हैं। तो अभी इंडिया में देख रहे हैं कि काफ़ी लोग यूट्यूब में डाल रहे हैं mango ice cream, mango drink, तो सोचा चलो मैं भी डाल लेती हूँ। तो देख सकते हो अच्छे से मिक्स हो गई और काफ़ी गाढ़ी दिख रही है। इसमें थोड़ा और पानी डाल के मैं मिक्स कर लेती हूँ। अब इसमें मैं ब्लैक सॉल्ट डाल रही हूँ क्योंकि मैं चलाते वक्त जब मिक्सर में मैं नमक नहीं डाली थी तो अभी मैं ब्लैक सॉल्ट डाल रही हूँ। और थोड़ी सी चाट पाउडर एमडीएच का। और ये काफ़ी अच्छी ड्रिंक लगती है, थोड़ी सी सॉल्टी, थोड़ी सी मीठी, थोड़ी सी चटपटी, खट्टी। यहाँ के लोगों को उतना पसंद नहीं आता ये ड्रिंक क्योंकि या तो यहाँ पे ड्रिंक सोच लेते हैं दिमाग में कि मीठी ही होनी चाहिए। हमारे जैसे नहीं होते ना, थोड़ी खट्टी, थोड़ी मीठी, थोड़ी तीखी, जैसे पानी पूरी वाले इंडिया में होते हैं ना, तीखी, खट्टी, मीठी। ज़्यादातर लोग यहाँ मीठी मतलब मीठी ड्रिंक ही पसंद करते हैं, स्वीट ड्रिंक। और एक मैं कच्ची मैंगो स्लाइस में कट करके साइड में फिक्स कर दी हूँ गिलास में, और एक मैंगो के ऊपर मैं टॉप में एक पुदीने की झाड़ भी लगा दी हूँ अच्छी दिखने के लिए। और देख सकते हो मैं आधे गिलास ही मैं वो मैंगो प्यूरी ली थी और आधा मैं पानी ऐड कर रही हूँ। और फिर आपको जैसी मतलब और थोड़ी पतली करनी है तो आप डाल सकते हो। और देखिए ये मैंगो ड्रिंक तैयार है, आम पन्ना ड्रिंक।